बढ़ा बयान के जिवाल का CM पद छोडने का अईलान दो दिन बाद CM की कुर्सी से दूंगा इस्तीफा के जिवाल ने का है पत के लिए नहीं देश की सेवा के लिए राजिनती में आया अर्विन के जिवाल ने चला एक गौर बढ़ा सियासि डाओ दिली में दोजार पक्चीस में होने वाले हैं विधानसभाद चुनाओ क्या दिली विधानसभाद चुनाओ समय से पहले होंगे केजिवाल का ये जो खेल है क्या केजिवाल ने सियासी विक्टिंग कार्ड खेला है जेल में थे अर्विन के जिवाल को इस्तिफा नहीं दिया बाहर आकर इस्तिफे का इलान किया पहले भी कई बार विक्टिंग कार्ड खेल चुके हैं अर्विन के जिवाल तो लगातार अर्विन के जिवाल लगवच्छ है महीने बाद जेल से बाहर आए यह से पहले कमाम राजिती हुई कि अर्विन के जिवाल जेल में रहकर सीम पद पर नहीं रह सकते हैं अभी तक ऐसा शायद कभी हुआ नहीं था किसी मुक्यमंत्री रहते हुए कोई जेल में नहीं रहा है भारती इतिहास में और अर्बिन के जिवाल एकलोते ऐसे मुक्मंत्री हैं जो की मुक्मंत्री रहते हुए जेल में रहे हैं जेल में रहते हुए उन्होंने स्टीफा नहीं दिया इससे पहले स्टीफा देने की बात खुब होला हुई लेकिन केजरी वाल एसा नहीं किया लेकिन अब ये खबर सामने आई है जेल से चूटने के बाद केजरी वाल एक बाद केजरी वाल को इमानदार मानते हो कि गुनागार मानते हो मैं दिल्ली की जनता से पूछना चाहता हूँ, मैं देश की जनता से पूछना चाहता हूँ कि क्या केजरी वाल इमानदार है कि गुनागार है दोस्तो दो दिन के बाद आज से दो दिन के बाद मैं C.M. की कुर्सी से इस्तीफा देने जा रहा हूँ और मैं तब तक C.M. की कुर्सी पे नहीं बैठूंगा जब तक जन्ता अपना फैसला ना सुना दे मैं जन्ता के बीच में जाऊंगा गली-गली में जाऊंगा, घर-घर में जाऊंगा और जब तक जन्ता अपना फैसला ना सुना दे कि केजवी वाल इमानदार है तब तक मैं सी एम की कुर्सी के उपर नी बैठ हूँ आज से कुछ महीने बाद चुनाव है दिल्ली के चुनाव है मैं जनता को निवेदन करना चाहता हूँ अपील करना चाहता हूँ अगर आपको लगता है केजरी वाल इमानदार है मेरे पक्ष में वोट दे देना अगर आपको लगता है केजरी वाल गुनागार है मेरे को वोट मत देना आप अगर मेरे को अपर आपका एक एक वोट मेरी इमानदारी का सर्टिफिकेट होगा अगर आप मेरे को वोट दे के जिताओगे और अगर आप कहोगे कि केजरी वाले मांदार है तो चुनांके बाद उसके बाद जाके मैं सीम की कुर्सी पे बैठूगा तब तक मैं सीम की कुर्सी पे नहीं बैठूगा आपको लग रहा होगा अभी अभी जेल से रहा होके आया है ये कैसा क्यूं बोल रहा है अभी अभी जेल से रहा ही होके आया है अभी इस्तीफा क्यूं दे रहा है इन्होंने मेरे उपर आरोप लगाया है इन्होंने आरोप लगाया है कि केजरी वाल चौर है इन्होंने आरोब लगाया है केज़ी वाल ब्रश्टा चारी है इन्हेंने आरोब लगाया है केज़ी वाल ने भारत माता के साथ धोगा किया है ये करने के लिए नहीं आया था मैं सत्ता से पैसा और पैसे सत्ता इस खेल के खेलने के लिए मैं नहीं आया था मैं देश के लिए कुछ करने के लिए आया था जब चौदा साल के बाद जब चौदा साल के बाद भगवान राम वनवास से लोटे सीता मैया को अगनी परिक्षा देनी पड़ी थी आज मैं जेल से आये हूँ, मैं अपनी अगनी परिक्षा देने के लिए तयार हूँ ये कुछ लोग बोल रहे हैं, सुप्रीम कोट ने कुछ कंडिशन्स लगाई है, काम नहीं कर पाएंगे पिछले दस साल में इन लोगों ने कंडिशन्स लगाने में कोई कसर छोड़ी थी केंदर सरकार ने एक कानून, दो कानून, तीन कानून, कानून पे कानून डाल के मेरी शुर्य ये बढ़ते हैं, ख़बरों में आगे, सीम योगी आदित तिनात का बहराई